Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज के क्लास में हम पढ़ने वाले हैं deadlock detection एंड recovery के बारे में। इससे पहले हमने और भी deadlock हैंडलिंग के मेथड देखे हैं, जैसे deadlock इग्नोरिंग एंड प्रिवेंशन। उन मेथड में क्या था, deadlock आने से पहले ही उसका इग्नोर कर दिया जाता था या उसे आने से रोक दिया जाता था। लेकिन यहाँ पर क्या है, deadlock पहले आ जाएगा, उसके बाद हम उस पर काम करेंगे। Deadlock के आने के बाद उस deadlock को रिकवर करेंगे। So now let us start our topic. Now the deadlock detection. जो deadlock detection है वो एक प्रोसेस है जो डिटरमाइन करता है कि हमारा जो deadlock है वो अक्कर हुआ है या नहीं। अगर हमारा deadlock अक्कर हो गया तो वो चेक करता है इस deadlock में कितने नंबर ऑफ प्रोसेसेस और रिसोर्स लग रहे हैं। जब number of processes and resource देखने के बाद ये पता चल जाए कि एक्चुअल में deadlock अक्कर हो रहा है, उसके बाद हमारे पास deadlock recovery की स्टेट स्टार्ट होती है। तो अब deadlock है या नहीं, इसकी डिटेक्शन कैसे होती है? इसकी डिटेक्शन होती है रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ, एक कंसेप्ट है जिसका मैंने न्यूमेरिकल भी आपको कराया कि एक्चुअली कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर deadlock अक्कर हो रहा है या नहीं। तो उस चीज़ को अप्लाई करेंगे, वहाँ से हमें पता चलेगा कि deadlock detection हो कैसे हो रही है और किस तरह से जो है deadlock अक्कर हो रहा है। सो कंक्लूज़न ये है deadlock detection का कि हम नंबर ऑफ प्रोसेसेस और रिसोर्स ये सब चेक करके deadlock डिटेक्ट करेंगे with the help of resource allocation graph. अगर जब हमारा deadlock डिटेक्ट हो जाएगा उसके बाद हम उसकी recovery करेंगे। Now the deadlock recovery. जब हम deadlock को डिटेक्ट कर लेंगे एल्गोरिथम की हेल्प से, उसके बाद हम इसकी recovery स्टार्ट करेंगे। और इसकी recovery करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, नंबर वन प्रोसेस टर्मिनेशन और नंबर टू आता है resource preemption. Now the process termination. हम प्रोसेस टर्मिनेशन कहाँ यूज़ कर रहे हैं? To eliminate the deadlock. Deadlock को हटाने के लिए हम प्रोसेस टर्मिनेशन कर रहे हैं। यहाँ पर क्या होगा, सिंपली हमें एक या एक से ज़्यादा प्रोसेस ख़त्म करने पड़ेंगे। और प्रोसेस ख़त्म करने के लिए भी हमारे पास टू मेथड आते हैं। एक आता है अबॉर्ट ऑल deadlock प्रोसेसेस और नंबर टू आता है abort one process at a time until deadlock is eliminated. हमें एक टाइम पे एक प्रोसेस को ख़त्म करना है और ये हमें तब तक करना है जब तक हमारा deadlock ख़त्म ना हो जाए या हट ना जाए। So the first method is abort all deadlock processes. इसमें क्या है, अगर हम एबॉर्ट कर रहे हैं सभी प्रोसेसेस को ब्रेकडाउन हटाने के लिए, तो ये एक तरह से बहुत ही एक्सपेंसिव हमारे लिए पड़ जाता है, क्योंकि देखो हमारे पास काफ़ी सारे प्रोसेस हैं हम उनको वहाँ से deadlock डिटेक्ट कर रहे हैं और फिर वहाँ से deadlock रिमूव कर रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं एक्सपेंसिव हमारे लिए पड़ रहा है। इसमें क्या हो रहा है, deadlock प्रोसेस को हम पहले कैलकुलेट करेंगे, इसमें हमारा बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमें बीच में ही छोड़ना पड़े अपना कैलकुलेशन, क्योंकि इतने सारे प्रोसेसेस हैं, हम इतने सारों को कैसे हैंडल करें एक साथ। फिर उसके बाद अगर हमें बीच में ही उस प्रोसेस को ख़त्म करना पड़ गया तो चांसेस हैं, प्रोबेबिलिटी है कि हमें रिकैलकुलेटिंग करनी पड़े deadlock की। तो प्रोसेस टर्मिनेट करने के लिए हम सभी deadlock प्रोसेसेस को अबोर्ट तो कर दें, बट ये बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है और टाइम कंज्यूमिंग भी है। नेक्स्ट हमारे पास आता है abort one process at a time. देखो, अगर हम एक प्रोसेस पर वर्क कर रहे हैं, देख रहे हैं वहाँ पर deadlock है या नहीं है, उस पूरी साइकिल को एलिमिनेट कर रहे हैं, इस मेथड से क्या होगा, एक तरह से ओवरहेड ये है, मतलब पहले हम एक प्रोसेस पे वर्क कर रहे हैं, डिटेक्शन कर रहे हैं deadlock की, उस डिटेक्शन एल्गोरिथम को पूरा चलाने के बाद, उसे ख़त्म करने के बाद फिर दोबारा चेक कर रहे हैं यहाँ पे deadlock अक्कर हो रहा है नहीं हो रहा है, फिर दूसरे प्रोसेस के पास जा रहे हैं। तो ऐसे वन बाय वन हर एक प्रोसेस को हम चेक करते हुए चलेंगे तो ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग भी हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा सिरदर्दी वाली भी बात हो जाएगी। तो ये जो मेथड है ये भी कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा हेडेक वाली ही बात हो गई। तो abort one process at a time भी बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा हमारे लिए। नेक्स्ट हमारे पास आता है रिसोर्स प्रीएम्पशन। एक हमारे पास था प्रोसेस टर्मिनेशन मेथड, सेकंड था रिसोर्स प्रीएम्पशन। रिसोर्स प्रीएम्पशन में हमारे पास क्या होगा कि हम एलिमिनेट कर देंगे deadlock को रिसोर्स प्रीएम्पशन को यूज़ करके। यहाँ पर हम फोर्सफुली किसी भी रिसोर्स को प्रीएम्प्ट कर देंगे और उसे अपनी तरफ से दूसरा प्रोसेस देंगे, तब तक हम इस साइकिल को रिपीट करेंगे जब तक हमारी deadlock साइकिल ब्रोकन ना हो जाए, हमारा deadlock ख़त्म ना हो जाए। और रिसोर्स प्रीएम्पशन के हमारे पास थ्री मेथड है। वन है selecting a victim, number two है roll back and number three है स्टारवेशन। सेलेक्टिंग अ विक्टिम, इसमें क्या है, अगर कोई भी प्रोसेस 98% एग्जीक्यूशन कंप्लीट कर ले तो हम उसे नहीं रोक सकते, हम उसे अपनी मर्जी से प्रियम्प्ट नहीं कर सकते। फिर हमें रिसोर्स को देखना पड़ेगा कि हम उसके साथ क्या कर सकते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास आता है रोल बैक। रोल बैक में क्या होगा कि हम प्रोसेस को प्रियम्प्ट करके उसकी सेफ स्टेट में भेज दें और उस सेफ स्टेट से एग्जीक्यूशन रीस्टार्ट करें। नेक्स्ट हमारे पास आता है स्टारवेशन। अगर हम किसी एक पर्टिकुलर प्रोसेस को बार बार प्रियम्प्ट कर रहे हैं या फिर रिसोर्स से दूर कर रहे हैं तो इससे क्या होगा, स्टारवेशन अक्कर होगी। अगर हमें स्टारवेशन को रोकना है तो हम एक काम कर सकते हैं कि जो हमारा प्रोसेस है उसको प्रियम्प्ट करने के फाइनाइट नंबर ऑफ इंस्टांसेस होने चाहिए। मतलब हमारे पास पर्टिकुलर नंबर होने चाहिए कि इस इतने नंबर तक हम इसे प्रियम्प्ट कर सकते हैं, टू टाइम्स, थ्री टाइम्स या four times. Again and again नहीं कर सकते। अगर हम बार बार एक ही प्रोसेस को रिसोर्स से अलग करते रहेंगे तो यहाँ पर स्टारवेशन अक्कर होगी। तो हमें एक प्रोसेस को पर्टिकुलर लिमिट तक ही प्रियम्प्ट करना है। सो, आज की वीडियो में ये सब था कि कैसे हम जो हैं deadlock को डिटेक्ट करेंगे फिर रिकवर करेंगे। होप सो आपको सब क्लियर हुआ होगा। Thank you so much. Please like the video, subscribe the channel.